दोस्तों यह सच्चाई है सच के खोच की हम जानना चाहेते थे कि संथ आशा राम जी बापू आखिर किस परंपरा से संथ है इसलिए हमने इत्यास के 500 वर्स पुराने पन्नों को खोलना चालू किया और हम अपनी पूरी टीम के साथ चल दिये भेराना के खनगोर जंगल की योड़ जहां पर दादू दीन देयाल जी की गाथाएं सच्चाई बोर रही थी और यह स्थान है राजिस्थान जैपूर आपको लेके आए हैं बहुत सारे सवाल जबाब के बीच में हमारे बीचे समय शर्वन महराज जी दादू परमपरा से मौझूद है आपका हर्दिक सौगत है वेराना के परवत में जहां पर सो ब्रमग्यानियों की गाथाएं हैं आपके हाथ में जो गरंथ है गरंथ स्री भक्तमाल जी जो आपने बहुत एथ्यासिक बाते इसमें लिखी हुई है दादू जी की परमपरा का पुरा उल्ले किया गया है इस परमपरा को आपने संतासाराम जी बापने से जोड़ा तो इस परमपरा के बारे में आप क्या बो माराज एमदाबाद के कांकरिया तालापर है वहां पर्गट वे और दादू द्याल जी माराज वेसे परमात्मा स्री नारायन के पर्थम आउतार संकादिक हुए उनमें सनकजी माराज के वे अउतरित ले लोदी राम जी ब्रामन के वे पोश्य पुतर रहे हैं वैसे दाद लियाल की पांस दान है व्वारी वीच दादू प्रमप्रा के संत है महा मंदलि सवर हैं आधरनी संत हैं यहां पर जो बातें सौमी जी उठी, बहुत सारी आपके हाथ पे वक्तिमाल गरंत है जो दादुदिन ज्याल जी की प्रंपरासे निश्चल दाजी हुए, केशभ दाज जी हुए, लिला साहाज जी बाफु हुए, तो उनके बास अंतासारांघ जी बाफु हुए, तो क्या लगता है आपको इस चार्ट आपके हाथ में हैं? बाप्फु जी जो है बादु दियाल जी की परमपरासई संत है और ये संत जो है बड़े अच्छे धरम परचार करी रहे थे देशों विदेशों में करोड़ों लोगों को भक्ती मार्क पर उन्होंने लगाया बहुत ही सरानी है लेकिन अपसोस रुदू किस बात का है कि भार्द भुमिय के उपर हमारे संतों को कई बार एक बार नहीं कई बार बड़े-बड़े महापुरुसों को भी ठेश पहुचा ही है महराज के वेसे 152 सिष्य थे वो भी 152 ही सिद्ध थे सो को आग्या हुई कि भराणा परवत के उपर तब करना तो सो तो पहाण के उपर चड़ गए लेकिन बावन को ये आदेश था कि आप धर्म का परचार करें तो जगे जगे बावन सिष्यों ने तब किया साधना की और ये संपरदाय का एक बहुत विशाल जन समूर के रूप में जो आप देख रहे हैं निश्यलदाज जी हमारे दादूपंद संपरदाय के थे जना ने वह अपने विचार सागर जो बनाया है बहुत बढ़िया उससे उत्तम है विचार सागर जीसमे बनाया है आज तक वह निश्यलदाजी मराज कही और तोसी प्रम्परा का एक मखाना है पानीपत जिले में ज कुन sour conserv जेब्यालेन वे चार्ण सर्द्री वार несचल प्रहम्दास की फड़ा से यो कि सवीक आर्टेश्मेंट है वो डुट खता या रधगेस्वान घी वा उन्हाने ही जो भाبي सबतरी जि उसमें उन्हाँ अपना इस्टान पां किस्ता मैं बसे मंग तो भारत पुत्र पिता की परमपरा नहीं होती है गुरुवण्ष की परमपरा होती है नाथ जी नुरक नात मछंदर नात के पुत्रा है अपने गुरु के पुत्रा नहीं चलती है एढ़ आध्यात्मिक्पिता कि परमपरा जन्ती आशाराम थाूमल नहीं चलेगा आशारम लिला आशा जा मों। निलासा जी… केशल राम चलेंगे वसी बड़ाम को जबश towards JAVI ला जए वसा इसे करतेובײ दादु दिन दयाल तक जाने। डादूदाण द्याल से लेके आगे जाएंगे तो ब्रमा जी तक और आगे जाएंगे तो विष्नू तक और विष्नू जी नहां से पैदा हो इस ब्रम्ब तक की हमारी परंपरा है आपकी भी भूई है प्रेधी शेल जी माराज के बावन सिश्य हुआ उन्हीं से अगशिया दिटी मान कफॉवै कि यह यहाँ ज्लदांकी और रविचार Спागर नाम का over higher if the opportunity for 순़ी केस्वा निट में अट्मर्याम दिवी सुल है केस्वा नंटी कस्वी महात्मा प्यागी महात्मा Cities उनके सिसी उनके छरणों में इस लिलाράम जी महरा ते रे वरस के वस्तम आगे थे बड़ि तपशया की साधना की सिवा की और साखसातकार इमापूर रिष वरस के वस्तम साखसातकार हो गया फěर उनके च Bernard में बहुत सारे संत आए सादक आए उन्ही में से सतसी से बापुजी है तो बापुजी ने भी बहुत है जो वहां पर साधना किये गुरु आसर में रहे हैं और फ्राक्सादकार हुआ है और एसे में फिर धुहाधार परचार किया संसार में और दर्म की दोजा ले रहा दी तब कुछ इससाई मिस बादमें अऺत्सार गरंते साधार केया कि सारे बारत के विद्वान उनका अनुस्वरन करने लगे ते उसी में सकेशावनजी मर्aning20 के सिसिय लिला ऑपुजी पुजी संत स्री असाराम जी बापुजी संत आसाराम बबापुजी बहुत अच्छे एक परचारक, एक संसकारवान जो समाज को इतना संसकार दिया है, समाज को इतनी जो है, सिक्षा दिया है उसका प्रेणाम यह हुआ कोई कुछ स्वार्थी तत्वों ने मिला करके शेडिंतर रचा करके आज उनकी इसी मलब कि शादू समाज की या समझो एक अच्छे इनसान की संत की उन्होंने उस तरह से जो है रूप रेका बना रखिया है ये स्वार्थी तत्वों का काम है इसको ग्यान नहीं है जब यह ऐसे बॉलता है बिल्कुल संत कभी किसी का आहित नहीं करते हैं और यह सर्ष्टी के निर्मान के साथ में सुख है तो दुख है निंदा है तो जो है आफवाद में मिलते हैं इसलिए ऐसी चीजों के कोई वो नहीं है अंगुली तो संसार है और संसार तो उठाता रहेगा लेगा लेकिन संतों ने भोट अच्छी वानी कही ए रजब ने अपनी वानी में कहा है कि जो है रजब रोस ने कीजिए लोग कहो क्यों ही हासकर उतर दीजिए हां बाबा यूं ही क्योंकि सुक है तो दुख भी है, लाब है तो आनी भी है, यस है तो अप्यस भी है, यह तो निरंतर जो है चलने वारी बाते हैं, लेकि संत महापुर्स इन बातों पर कोई ध्यान नहीं देते हैं सब्सक्राइब करना चाहिए, सब्सक्राइब करके संतों को भी सयोग रख करके और उनके बारे में विचार करना चाहिए सब्सक्राइब करके संतों को जो बड़े-बड़े कार करते हैं, उनको ऐसे ही टार्गेट किया जाएगा, तो समाज को क्या हनी होगी आपको क्या रखता है दिमत समाज के संसकार खतम हो जाएंगे आज हिंदू समाज में दिनों दिन संसकार गड़ते जा रहे हैं सरदा कम होती जा लिए क्योंकि सार्ण सवाड के तत्व हैं अच्छे-चे सादू संतों को इस तरह से जो है उस्जार नपसा लेते हैं और फिर वो लोग मौन लेते हैं उस परंपरा को खतम करके इसाई वापस हिंदूों में कनवर्ड हो रहा था आसा राम जी की वज़े से लाकों इसाई वापस हिंदू बन रहे थे अपने घर वापसी कर रहे थे और आज इस संसार में सबसे बड़ा इसाई धर्म है उनका वर्चस वह आपना आपको खोड़ा नहीं चाहते और हमारी जो उचस्त पदों पर बेटी हुई भारत की जितने भी नितागन है वो उस इसाई परंपरा से जुड़े हैं तो उनके दिल को छोट पहुंचती है इसलिए हिंदू धर्म पे ही सबसे बड़ा हमेसा वार किया जाता है अखाड़े बालों ने वीच मेटर उठाया था कि संत कौन है वो संत कौन नहीं है लिष्ट जारी की थी तो मीडिया ने तमाम प्रकार की बातें की थी जौदा अखाड़ा जो है एक विवस्ता है चार संपर्दावी बाईन द्वारा जो चला है पेले से सारमानण deepest माराश से ऐर यह देखिए रामानुत जी रामानंद जी वीष्णु स्वामी जी माधवा अचारी जी निंबार्घ स्वामी जी इनकी संप्रदाय बाएंद वारा हो अन्हीं से चार संप्रताय रह् doit वा और? अब इनकी साओं से चार आगे चलगर करके yen करste बाह। तो एसा नहीं है कि दो तेरा लाकाड़ा जो भोलते हैं तेरा ख़ोड़ाजरा कर शोड़ा के अलावा जैसे बर्मग्यान wife पुरूस्ष दादुद अल्टायि जी मनाच रहे तो कल भों भोल देंगे कि दादुदे जी मनाच भी संत नहीं ते कलो बोल देंगे गुरुनानक भी नहीं थे, कलो तो कह देंगे नर्सी जी भी नहीं थे, अमारे तेरा अख़ड़ों में, उनके कहने से कोई ऐसा नहीं माना जाएगा कि वो संत नहीं है, बापु जी संत हैं, और हमारी दादू पंद परमपरा से हैं, और साजिस की हैं लोगो लोग बोला करते हैं कि इतने बड़े परमपरा और इस परमपरा से बंचित रखा गया मीडिया के मात्यम से, तमाम बातें आती हैं, सच्चाई की बात आती है, तो इतनी बड़ी सच्चाई मीडिया ने छिपाई और यहां तक की दिखा दिया कि संत संत नहीं है, संतासा रा दादू नगरी के नाम से प्रसिद्ध है, यहां पर अभी मेला चल रहा है, और इस जगे पर कई बार, 26 जन्वरी 2011 को बापु जी यहां पादा रहे थे, इस पूरे छेत्र का अवलोकन किया था दादू दिन द्याल जी की परंपरा से संतासाराम जी बापु की सहने तक की परंपरा का व्याख्यान कर लेते हैं, क्या बोलेंगे दादू दिन द्याल जी ने कितना सहा है? अर्वे परंपराम जुड़े होते हैं, वह वेसे संसिल्ठा की मूर्ति होते हैं, स्वामी जी श्री दादू दायल जी मारा आजे, इस अंसार में सत्य का प्रचार करने के लिए निकले ते हैं, और उनका मूल मंत्र यही है कि सत्य का उप्देश दिय जाए, आपा मैटो हरी बजो तनमन तो विकार निरवेरी सब जी उसी दादु ये मतसार तो इस प्रकार परचार कर रहे थे उसमें में ऐसा माजिक तत्वों ने बहुत उत्पात भी किये थे और कुछ ऐसा माजिक तत्वे परमपरा में भी जुड़े होते हैं वो लोग अपने शीशियों को भेजा क एक सीशय के शीख हैं ताकि अपना परमपरा भी बढ़ें गी और हमान दे देंगे दो देल जी को तो चार मराज के पास और कहा कि हमारे और आपको मान देंगे समान देंगे आप ворमपरा मिल जाओ दास्टे का वैसा ऐसा इयुक्श केわかे का परचार कर रहे हैं तब उनको औ जो बॉंबे में संबेलन हुआ संतासा राम जी बापू को अध्यक्ष बनाया गया और बाद में आज के हालातों में अखाड़े वाले जो तमाम बातें करते हैं तो जो बिदेसी लोग चाहते हैं कि फूद डाल राज करो तो आपको आसा है लुग सिकार हो रहे हैं अनुत की आपपो जी करते और बाप जी तोड़ सकता है ना अब नहीं तोड़ सकते और जिनकी आस्ता है आकड़ों की या और मैनतों की आचारियों की तो है अबी सब्सक्राइब परचार करते हैं तो जैसे दादुदे अलजी मराज का आयात वे परचार कर रहे तो अजारों सीशिय बन रहे थे उस समय के मैंत आचारी वह भी सोचे थे कि हमारे सीशिय ने बन गए इनके कैसे बन रहे हैं मुला संडितों है जो बहुत बड़ी साजिस करके अफ़ाएं उडा करके राजा को जाके बोला कि दादुजी है ऐसे आगे यहां पर पाकंडी है वो है इस परकार से मनमुक काम चलाते हैं परंपरा से नियर इनका कोई अखाडा नियर ऐसे जाकर के राजा बिलंद खान को बो अब तुम क्यों आयो बाकी तो नहीं आ रहे हैं तो मैं स्रीबणियों ने कहा देखो हमारा जो आना यह वेरत नहीं है आपके दरसन 500 रूपे में भी मिले तो हम दरसन करें उस समय के पांसों उस समय के आज कि आम करोणों में या पकात कर सकते हैं इसको दादू खोल बोलते संता साराम जी दादू परंपरा से किरंबत तरीके से संत हैं इसमें भी बहुत अच्छे बठाये गया था मीडिया के माध्यम से क्या उस रिंखला को आप पुष्ट करेंगे 2013 में प्रेस कॉनफरेंस में नारान स्वाहिं भी सात में थे प्रेस कॉनफरेंस केके मेनन के साथ में भी था वहां पे तो उसमें में यह बात मीडिया वालों उठाई तो मैंने उसमें में भी का था कि हमारी परंपरा दुदायल जी मराज ने हैं और स्वामी श्री श्री नेचल दाशी मराज बड़े मापुरस वें उनसे वेदान्त जो परचार वा है इसके बाद में कुछ दादूपंत परंपरा वाले भी बोलते हैं और जैसे पुझेपात श्री अचारी श्री श्री गोपाल दाशी मराज ने बोला ही है कि नेचल दाशी हमारे बहुत बड़े मापुरस रहे हैं और साखाएं बहुत फिली वी है तो उनी नेचल दाशी से